जय श्री कृष्णा, राधे राधे दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है, आपका हमारे चैनल रत्योहार कहानिया में इवलिंग पर रखाओ, उस कनेर के पुष्टों को अगर आप पांच जगा पर शकराकर अपने हिर्दाई की बात केकर बातिस महादेव को समर्दित कर देते हो, तो भी मेरा महादेव तुमारे दुख का निवारन कर देता है, अब पांच स्थान, गनेश जी, गनेश जी का ज जडानन्द कार्पी की, पीसरा, अशुक सुंदरी वाला स्था, चोथा, जलाधारी जो उपर से बूंद बूंद, जल नीचे गिदा रही है, जया, विशहरा, शामली बारी, डवतली, देव, शंकर जी की पांच बेटियों का, और पांच्वे नंबर का है, शंकर भगवान के, जो ऐसे वर्णन किया जाए, तरिशूल के तीन भाग होता है, तीन भाग का जहां मिलन होता है, पंचम इस्थान, यह पांच्वे इस्थान, यहां पर पित होता है, और वो तीन होता रहा के जल का अलग अलग भावे मारत, पहला जल, साधा, घर से पानी लेकर गए, जल को चड़ाया, वो हमने घर का अपना एड्रेस बता दिया, भागवान शिव को जल चड़ा कर अपने आनंद के लिए शंकर से कुछ प्राप्त कर दे, दूसरा जल, जल के कलस में थोड़ा सा इत्र डाल कर, शंकर को जब समर्पित करते हैं, तो महराज, घर में अगर कोई व् थैशन कि नोगे आनद करें अपने करने श्यूमापुरान में भाविष पृरान में, अन्रपृरान में अग्रिपृरान में, नारणा पृरान में, और Kraft everyone में जितनी चीजह लीए एक एक प्रृक्टिकल कर अपना में, इस इस कंध कर ये बहाव दर, कि एक अधिया कर यह महाराज केवल पाच या साथ दिन चड़ा और वो साथ दिन के बाद में उस बिमार गटी का क्रम देखिए कि उसमें कितना आराम लगा है और शदी दवाई काम करना प्रारम करीब कि ना करीब कि केवल इत्र समर्फिक इत्रका तो पहला जल साथा दूसरा जल है इत्रका और महाराज पीसरा जल जो शिव महापुरान के अंसरगत कहा गया है बेल पत्तर का जल कि आप तीसरे हो गले का बैल पत्र का ज़ल कैसा कि महारागा शुयव महा अपुरान की कि लग में आनला और डाल मि ऐस जल के ले जागर सिव को समर्पित करना आर थाध और अपनी मन की कामना बागवान शंकर सका है कि में क्यान मंदन किया गया आपने अपने मन का भाव बता दिया इतर का जो आपने का बंदन का प्रहा प्रवाइब है सभी दर्सकों वीडियो पसंद आए होगी अगर पसंद आए तो वीडियो को जरूर से लाइक करें ताकि हम हर रोज आपके लिए ऐसे अच्छो कुपाई ला सकें जै महादेव स्थरी शीवाए नमस्तु भ्यां देख घलश जल एक खलस जल एक बेल कटक कभी कोई विशेशकान है अटक रहा है बहुत दिन से लगे हो, नहीं हो रहा है, एक कलश जल, एक बेलपत्र, श्यू मंदर में जब बेलपत्र लेकर जाएं, बेलपत्र रखी सीजे हाथ में, उसके उपर रख लिया कलश, उसमें जल भरा हुआ हुआ हुआ, अपनी कामना करकर, मंदर में पहुच कर, कलश को उल्ट के हाथ में लेकर, बेलपत्र को पहले, अशुक सुंदरी वाली जगा पर, ये डंडी का जो भाग है, जहां से पानी रहता है, अशुक सुंदरी की जगा होती है, और ये पत्ती, उस जगा पर, उसको रख दे अशुक सुंदरी वाली जगा पर, और संकर भगवान को सीदे ह च्विलिंग पर जल समर्पित करें लगवक दो या तीन सुमबार लगातार प्रती दिन एक बिल पत्र समर्पित करें और अगर आपने लगातार दो सुमबार या तीन सुमबार कर लिया तो जो अटका हुआ कारे है ना मेरा देवदी देव महादेव उसमें सबस्लता प्रदा बेविश्वार अशुक सुंदरी की जगह पिता जितना अपने बेटें के नी सुनता उतनी अपनी बेटी की सुनता बेटा मा को प्री होता है और बेटी बाप को प्री होता है बेटी पिता को प्री है आप्पर सदा बनी दात्री Gr Bardzo से बड़े बिमारियां बड़े भड़े भो बड़े-पर लौ्प पर खूर लौतुर्ध ढाए इस पूनिमा कि दात्री को चूड़ जाने जिन वक्चों के mates पांते हमेडर कांते एक पीपल के पत्ते पर खीर जो चंदर के नीचे रखी वुई है उसी खीर को चटा दीजिए फिर चंदर का घर्शन कराओ फिर खीर को चटा दीजिए महारत नयन की जोती बड़ती है निंद नहीं आती तो निंद आदे भी त्रवेश करती है निंद आच्छी आती है महा देव स्वागत है आपका आपने यूटूब चैनल में दर्स को यदि आपकी कोई विशेश मनो कामना है बहुत दिनों से पूरी नहीं है तो आप एक बात इस चमतकारी उपाय को जरूर करिएगा दर्स को महा देव की सिवलिंग की आप प्रती दिन पूजन करें एक लोटा जल समर्पित करें जल समर्पित करते समय आपको एक बात का मातर ध्यान रखना है दर्स को महा देव की सिवलिंग पे महा देव के समस्त परिवार का वास होता है ऐसे में यदि आप महा देव की सिवल संकर की पांचों पुत्रियां और महादेव की पूजा हो जाती है मात्र एक लोटे जल से तो पहला जल आप गडेशी के स्थान पे शमर्पित करें दोसरा जल कार्ति के तीसरा जल देवी असोप सुंदरी और चौथा जल माता पारवती का हस्त कमल पांचवा जल आप क्योंकि सीवलिंग पर जल समर्पित करता है और श्री शिवाय नमस्तुभ्या मंत्र का जाप करता है उसके सभी कश्ट दूर होते हैं मनो कामना पोरी होती है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्श को वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें चैनल को सब्स